नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके फेवरेट चैनल में। मैं एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हो रहा हूं bigg boss season 14 से जुड़ी एक बड़ी अपडेट को लेकर। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सलमान खान का ये शो है, जाहिर सी बात है इस शो की टीआरपी भी काफ़ी ज़्यादा हाई होगी। लेकिन पीछे कुछ दिन पहले हमें कुछ ऐसा देखने को मिला जहां पर टीआरपी गिरने की बात कही जा रही थी। लेकिन जिस हिसाब से कंटेस्टेंट के बीच में जो गर्मा गर्मी माहौल देखने को मिल रहा है, घर के सदस्यों के बीच में जो एविक्शन का राउंड हमें देखने को मिल रहा है, उसको देखकर साफ तौर पर कहा जा सकता है कि bigg boss की जो टीआरपी है वो आसमान छू रही है। लेकिन इसी बीच शो को लेकर एक नेगेटिव पॉइंट भी हमें देखने को मिल रहा है। शो को लेकर आलोचनाओं का जो एक बड़ा तबका है, जो आलोचक है इस शो के, वो लगातार इस शो पर अपना कमेंट करते हुए नजर आ रहे हैं। और ठीक ऐसी ही एक जुड़ी बहुत बड़ी खबर सामने आई है, जहां पर bigg boss की एक भूतपूर्व कंटेस्ट कंटेस्टेंट ने शो को बकवास बताया है और जो कुछ भी वहां पर जो टास्क दिए जाते हैं उसको सबको झूठा करार दिया है। bigg boss से जुड़ी हुई ये खबर तो मैंने सोचा कि आपसे जरूर ये मैं बताऊं। तो क्या है पूरा मामला मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। इनका नाम है डियांड्रा सोरेस और ये bigg boss season 14 के निर्माताओं पर गलत तरीके से प्रतिस्पर्धी को बाहर निकाले जाने पर अपना रोष जता चुकी हैं। उन्होंने कई सारे ट्वीट किए हैं। ट्वीट में bigg boss के bigg boss को जो बकवास और नकली बताया है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि शो में अब कुछ भी रियल नहीं रहा है, यानी ये सब कुछ फेक है, फेक उन्होंने करार दे दिया है। और बिग इसलिए bigg boss season 14 को सभी को नापसंद आ रहा है। और इसके पीछे की वजह भी उन्होंने बताई है कि इस बार का जो Bigg Boss Bigg Boss season 14 जो चल रहा है, शो लोगों को पसंद नहीं आ रहा है, इसलिए लगातार टीआरपी भी गिर रही है। लेकिन जैसे कि आप सभी जानते हैं कि भाई सलमान खान का शो है तो जाहिर सी बात टीआरपी तो हाई होगी ही। लेकिन वहीं दूसरी ओर आलोचक जो है वो लगातार इस शो को टारगेट करते हुए नजर आ रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि पूरा मामला है क्या। अभी हाल ही में हमने देखा कि कंटेस्टेंट अपने जीवन के कई सारे राज खोल रहे थे, इसके चलते कई लोग भावुक भी हो गए थे। और हाल ही के वीकेंड का वॉर एपिसोड में सलमान खान ने इस बात की घोषणा की थी कि फिनाले वीक होगा। अब former Bigg Boss contestant Diandra Soares ने सोशल मीडिया शो के ऑर्गेनाइजर पर गलत तरीके से एविक्शन को लेकर अपनी बात रखी है। और डियांड्रा सोरेस ने शो को बकवास और नकली बताया और ये भी कहा है कि शो में अब कुछ भी असली नहीं है। अब इनके पूरे ट्वीट की अगर मैं बात करूं तो bigg boss season 14 पर आ, फेक कहना या फिर इसे बकवास करार देना और ये लोगों को नहीं पसंद आ रहा, ये सारी बात एक ट्वीट के जरिए उन्होंने कहा। क्या कहा है उन्होंने अपने पूरे ट्वीट में, मैं आपको बताता हूं। और उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा, गलत प्रतियोगियों के चुनाव कारण इस बार के शो की बहुत कम टीआरपी है। यह एक फेलियर है क्योंकि कंसेप्ट बकवास है और इसमें एविक्शन गलत किए गए और पक्षपातपूर्ण रवैया bigg boss में देखने को मिलता है। इसके अलावा इसमें गलत और बकवास टास्क भी जोड़ दिए गए हैं। इसमें कुछ भी असली नहीं है। दर्शकों को यह बात समझ में आ गई है, इसलिए सभी बाइकआउट कर रहे हैं।
अब एक यूजर ने जाहिर सी बात है ट्वीट कर कमेंट किया और इन्होंने भी कुछ ना कुछ ऐसे ही लिखा। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, bigg boss season 14 एक ऐसा रिकॉर्ड बन चुका है जिसमें पांच प्रतियोगी वोट के जरिए नहीं बल्कि अन्य कारणों से निकाले गए हैं। इसमें सारा, शहजाद, निशांत, अली गोनी और कविता कौशिक हैं। लगता है Colors TV Bigg Boss season 14 को अब तक का सबसे घटिया सीजन बनाना चाह रहा है और इसमें वो सफल भी हुआ है। कुछ बड़े नामों का दुरुपयोग दुरुपयोग किया गया है। अब हमें देखने को मिलता है कि इस ट्वीट को डियांड्रा सोरेस ने रीट्वीट करते हुए कहा, सही बात है, वह जानते हैं कि उन्हें विजेता के तौर पर किसे आगे बढ़ाना है, बाकी सब डेकोरेशन के लिए है, बकवास है, कुछ भी असली नहीं है और वोट का कोई मायने नहीं है। और आप देखेंगे कि किस हिसाब से जो ट्वीट के माध्यम से bigg boss सीजन जो 14 है उसको बकवास और कुछ भी जो उसमें असलियत होती है उसको लोग बात कह रहे हैं। जो डियांड्रा सोरेस है उन्होंने सिरे से खारिज कर दिया कि bigg boss बिल्कुल बकवास हो चुका है, जो लगातार जो सीजन आई जा रहे हैं उसमें कोई भी असलियत नहीं देखने को मिल रही है। जो वोटिंग होती है घर के सदस्यों के बीच में उसके भी कुछ मायने नहीं रहते हैं, ये कोई और ही तय करता है कि घर में कौन रहेगा या फिर कौन नहीं रहेगा। और इसी के साथ ही मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि एविक्शन के तौर पर एली गोनी अब घर के घर से बाहर हो चुके हैं और सोशल मीडिया पर उनको लेकर काफ़ी ज़्यादा बस भी हमें देखने को मिल रहा है। घर के सदस्यों की तरफ से लगातार हमें ट्वीट भी देखने को मिले जहां पर उनके प्रति हमें प्यार भी देखने को मिला। वहीं पर एली गोनी लगातार उन ट्वीट्स को रीट्वीट भी कर रहे हैं, लोगों का जवाब भी दे रहे हैं। इतना सारा प्यार पाकर वो भी काफ़ी ज़्यादा खुश हैं और bigg boss को लेकर जो सरगर्मी है वो अपने चरम सीमा पर है। अब आपको इस पूरी खबर पर अपनी क्या प्रतिक्रिया देनी है, साथ ही bigg boss season 14 आपको कैसा लगता है कमेंट कर अपना सुझाव जरूर दीजिए। ऐसे ही bigg boss और मनोरंजन जगत से जुड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। तब तक के लिए शुक्रिया।